हाय फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज हम हीरोन्स FORMULA देखने जा रहे हैं। बेसिकली किसी ट्रायंगल का एरिया निकालने में इस कंसेप्ट का इस्तेमाल किया जाता है, तब जब हमें उसकी सिर्फ साइड्स दे रखी हों, यानी साइड, जैसे इस डायग्राम को अगर आप देखें, इस फिगर को आप देखें, तो इसमें साइड ए बी को मैंने ए, बी सी को स्मॉल बी और सी ए को स्मॉल सी माना है। हमें उस ट्रायंगल की तीनों साइड्स ए बी सी के रूप में दे रखी है। तो जो हीरोन्स FORMULA या हीरोज FORMULA भी इसे बोलते हैं, ये बेसिकली क्या कहता है, under the root of S, S minus A, S minus B, S minus C. S जहाँ पर उस ट्रायंगल के लिए हाफ ऑफ द पेरीमीटर है। अब पेरीमीटर क्या होता है सभी को मालूम है, आप सभी लोग जानते हैं। पेरीमीटर का मतलब होता है उसकी सारी डायमेंशंस का सम, यानी एस हो गया A plus B plus C. Normally जो पेरीमीटर होता है वो हो गया A plus B plus C, लेकिन यहाँ जो हमने एस का इस्तेमाल किया है वो हाफ ऑफ द पेरीमीटर है। हाफ ऑफ द पेरीमीटर का मतलब A plus B plus C upon two. एक प्रॉब्लम ले लेते हैं तो आपको ये, ये समझ में आ जाएगा कि इसको कैसे यूज़ करना है, कैसे जब प्रॉब्लम आएगा तो हम अप्लाई करेंगे। एक ट्रायंगल दे रखा था ए बी सी, जिसकी डायमेंशन, जिसकी साइड दे रखी है A B equal to five centimetre suppose, B C equal to six and C A equal to seven. तो पहला स्टेप होगा हमें एस निकालना होगा। एस क्या होता है, A plus B plus C upon two. तो five plus six plus seven upon two, that is eighteen upon two equal to nine. Now ultimately this formula we have to apply. तो निकाल लेते हैं, एस माइनस ए हो गया फोर, एस माइनस बी हो गया three and S minus C हो गया two. Now area of triangle equal to S means nine, S minus A means four, S minus B means three, S minus C means two. तो प्रोडक्ट लेंगे तो final answer becomes six root six square unit. जो भी सेंटीमीटर या मीटर में जो अगर दे रखा है तो मीटर स्क्वायर हो जाएगा, अगर सेंटीमीटर में दे रखा है तो सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। इसकी यूटिलिटी दोस्तों, पहले हम लोगों को जैसे परपेंडिकुलर मींस हाइट अगर दे रखी है तो हम लोग इस्तेमाल करते थे Area Of Triangle के लिए one by two base upon height, base into height. तो बेसिकली हमें अब क्या करना है कि अब, अ, हमें हाइट के लिए जो है, अ, नहीं देखना है, मीन्स हमें अगर डायमेंशन पता है, मीन्स उसकी साइड्स का नॉलेज है कि वो वैल्यूज़ क्या है, तो हम उसको सिंपली हीरोज FORMULA लगा करके इसका हम लोग सॉल्व करके इसका आंसर निकालेंगे। बहुत यूजफुल FORMULA है ये, तो हम इसको हमेशा ध्यान में रखेंगे। ऑलराइट दोस्तों, एक कॉमन क्वेश्चन है कि how many triangles you can find out in a given diagram और फिगर। यहाँ पर तीन डायग्राम दे रखे हैं। पहला डायग्राम देखिए, एक ट्रायंगल है जिसमें बीच में से एक वर्टिकल लाइन जा रही है और पूछा है टोटल नंबर ऑफ ट्रायंगल्स इस फिगर में कितने हैं। तो मैनुअली अगर हम चलें तो हम बोलेंगे वन, टू और ये टोटल थ्री। तो बहुत सिंपल है, कोई भी बता देगा। लेकिन जब ये केस आएगा, जब ये केस आएगा तो आप मैनुअली कैलकुलेट नहीं कर सकते। तो इसका मतलब कोई ट्रिक ज़रूर है इसके पीछे।
तो देख लेते हैं वो ट्रिक क्या है। सिंपल सा ट्रिक ये होता है, नीचे वाली लाइन को जितने सेगमेंट में तोड़ा गया उसकी नंबरिंग कर लीजिए, वन टू। इस वाली साइड में अगर सेगमेंटेड है तो उसकी नंबरिंग कर लीजिए, अदरवाइज वो तो वन रहेगा। अब तरीका क्या होता है, इन दोनों को सम कर दीजिए और इसके साथ प्रोडक्ट ले लीजिए। थ्री ट्रायंगल्स इसमें हैं, वैसे भी आप फाइंड आउट कर सकते थे वन टू और ये overall three. Now come to this. अगर आप मैनुअली चलें तो शायद आप आंसर तक पहुंच जाएंगे, लेकिन इस केस में आपको दिक्कत होगी। पहले इसे देख लेते हैं अपने रूल के हिसाब से, one two three one plus plus product six, simple है। वन टू थ्री एक ओवरऑल फोर फाइव सिक्स। इसमें लेकिन हम मैनुअली नहीं चल सकते, तो एक रूल, जो रूल है वो हमें फॉलो करना पड़ेगा। Simply we will write here one two three, बीच में लगाइए प्लस, इधर नंबरिंग करिए one two three into three, three plus two five plus one six, six into three, eighteen triangles हैं यहाँ पर। इस दिए हुए फिगर में एटीन ट्रायंगल्स हैं। दोस्तों एक बात का ज़रूर ध्यान रखेंगे कि नंबरिंग हमेशा लेफ्ट टू राइट और टॉप टू बॉटम होगी, और ये टेक्निक सिर्फ ट्रायंगल में ही एप्लीकेबल है। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों एक और ऐसा कंसेप्ट हम लोग और सीखेंगे। Thank you.